Hello students, I am your online class teacher on behalf of RB Star Academy and Unique Star Academy for class 5th and subject Communicative English. Now open your books and come on page number 8. ठीक है, पेज नंबर आठ पे आइए एंड हमने जो है यहाँ तक पूरा अपना पार्ट कर लिया था। अभी हमारा जो है it's fun time वाला ये वाला पार्ट जो है पेंडिंग था, अभी हम इसको करने जा रहे हैं। चलिए ठीक है, देखते हैं। थिंग्स थिंक एंड डिस्कस, क्या बोल रहे हैं, सोचिए और इसको बहस करिए आपस में। ठीक है, चलिए ए वाला part, do you also possess some things which are very dear to you. क्या बोल रहे हैं, क्या आपके पास भी कोई ऐसी चीज़ है या कोई ऐसी वस्तुएं हैं जो आपको भी बहुत ज़्यादा प्यारी हो। जैसे वो अपने पोएम में जो है अपने कवि के पास जो है उसके पास एक छलनी थी, बढ़ई वाली जो होती है, वो उसके बहुत प्यारी थी उसको। तो क्या आपके पास भी ऐसी कोई चीज़ें हैं जो आपको बहुत प्यारी और हों? तो यहाँ पे ऐसा पूछा गया। आगे देखिए क्या कहते हैं, tell others about, tell others about the things you possess and the reasons of you liking. क्या बोल रहे हैं, और भी चीज़ें आपके पास अगर हैं तो सबको जो है बताइए और रीज़न लिखिए कि आखिर इसको ये सब चीज़ें आपको क्यों पसंद है। यहाँ पे पहले लिखिए कि वो चीज़ क्या है, फिर उसके बाद बताइए कि उसमें क्यों पसंद है आपको। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे नेम ऑफ the things दिए हुए, यहाँ पे नीचे हमें नेम लिखना है कि आखिर क्या चीज़ है जो आपको पसंद है। चलिए, आपको जो हो सकता है अलग अलग चीज़ें पसंद हो, तो अगर पसंद है तो आप लोग खुद से लिख सकते हैं, मगर हम जो है यहाँ पे लिखा दे रहे हैं आपको कुछ पार्ट हैं दो चार, आप अगर चाहें तो अपने कॉपी में जो है इसको दस बारह बीस पच्चीस जितनी भी चीज़ें आपको पसंद हो सब आप, आप कॉपी में लिख सकते हैं अपनी तरफ से। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ पे पहला लिखते हैं। यहाँ पे लिखे नंबर डालिए पहला, पहला हम क्या लिखेंगे, dolls, D O double L S, dolls means क्या होता है, गुड़िया होती है। ठीक है, इसके आगे जो है डैश करके ऐसा यहाँ से लिखिए, दे आर सो फ्रेंडली. क्या बोल रहे हैं, ये जो है बहुत ही फ्रेंडली होते हैं, यानी इनके मतलब कोई भी गुड़िया जो होती है सब बच्चे इनके साथ दोस्ती करके जो है इनके साथ खेलते हैं। ठीक है, तो इसके आगे क्या लिखना है, यहाँ पे लिखना है डॉल्स, यहाँ पे लिखना है they are very friendly, full stop. ये हो गया हमारा पहला। ठीक है, तो चलिए दूसरा लिखते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे नाम दूसरा लिखिए। दूसरा क्या लिखेंगे आप लोग, यहाँ पे लिखिए balls, B A double L S, balls, और डैश करके यहाँ पे आगे से लिखिएगा I love to play with them. क्या हो जाएगा, I love to play with them, मुझे जो है बॉल के साथ यानी इनके साथ जो है खेलना अच्छा लगता है। चलिए तीसरा लिखते हैं। तीसरा लिखिए यहाँ पे कलर लिखिए, C O L O U R S, colours. Colours लिखने के बाद डैश करिए बीच में ऐसा, फिर यहाँ से लिखिए I enjoy painting, I E I हो गया आई, और इंजॉय की स्पेलिंग लिखिए E N G E N J O Y, enjoy, आगे लिखिए पेंटिंग, फुल स्टॉप। क्या हो जाएगा, आई इंजॉय पेंटिंग, तीसरे वाले का। चौथा देखिए बैडमिंटन रैकेट, देखिए क्या आ जाएगा, badminton racket, B A D M I N T O N, badminton racket, R A C K E T, racket. ठीक है, यानी बैडमिंटन रैकेट पता होगा आप लोग जब खेलते हैं बच्चे ऐसा ऐसा करके बैडमिंटन, वो होगा। आगे यहाँ पे लिखिए डैश करके लिखिए it helps me keep fit. क्या बोल रहे हैं, इसका मतलब ये होगा it helps me keep fit, ये हमें मदद करते हैं फिट रखने में, यानी हम जो है बहुत ही स्वस्थ रहते हैं इससे खेलने से। ठीक है, चलिए पांचवा लिखते हैं वीडियो गेम, वीडियो गेम्स में कैसा, V I D E O video, आगे लिखिए G A M E S games, video games, यहाँ पे डैश करके आगे लिखिए it is a good source of entertainment, it is a good source, source की स्पेलिंग पता है, S O U R C E source, source मतलब होता है जरिया, ठीक है। It is a good source of entertainment, इसका मतलब ये होता है कि ये बहुत ही अच्छा जरिया है टाइम पास का या एंटरटेनमेंट या मज़े करने का, ठीक है। यहाँ पे हमारा जो है ये पार्ट कंप्लीट होता है। चलिए नीचे देखते हैं क्या दिया हुआ है। Make a list of the things you possess and describe each of them in a few sentence. क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, कोई भी चीज़ मतलब बताइए आप, ए, कोई चीज़ें जो है क्या क्या आपके पास है उसके बारे में कुछ और वर्ड्स लिखिए। तो यहाँ पे चलिए लिखिए, पहले लिख, पहले लिख लेते हैं हम लोग बच्चे लोग के लिए क्या, Barbie, B A R B I E, Barbie मतलब क्या होता है, एक डॉल होती है, छोटी सी होती है ना डॉल, बहुत अच्छी लगती है बार्बी, उसके बारे में कुछ डिटेल में, डिटेल में लिखना है। तो बार्बी लिख करके यहाँ पे ऐसा दो डॉट करके डैश करके लिखिए आंसर में, I have a Barbie full stop, it is pink in colour with green wings full stop, it has curly hair full stop, I play with my doll and love her a lot full stop. यहाँ पे हो गया पहले का, ठीक है। अभी दूसरा देखते हैं, दूसरा भी कोई और चीज़, कलर, कलर पैलेट क्या हो जाएगा, C O L O U R colour, P A L E double T E colour palette. अब इसके आगे लिखिए डैश करके, I have a colour palette they full stop, there are 24 colours in it, जो है उसमें 24 कलर होते हैं। I enjoy painting with my colours, मुझे जो है मज़ा आता है, मैं मज़े करता हूँ कलर्स करते हुए। एंड यूजिंग डिफरेंट शेड्स, और अलग-अलग जो है शेड्स यानी परछाई या उसके जो है शेड्स से यूज़ करते हैं हम, ठीक है, इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे हो गया दूसरे वाले का। चलिए तीसरा लिखिए अभी, वीडियो गेम, तीसरे में लिखिए वीडियो गेम डैश करके लिखिए I have many video games full stop. Mobile में सबके पास हो गए वीडियो गेम्स हैं, होते हैं ना, तो उसी की बात कर रहे हैं। I have many video games full stop, my favourite game is car race. इसका मतलब मेरा जो है फेवरेट यानी मेरा सबसे पसंदीदा क्या है, कार रेस होता है, वो गेम है, full stop. I play, I play it for an hour, मैं जो है इसे एक घंटे के लिए खेलता हूँ। For an hour every day, हर रोज़ मैं एक घंटे के लिए खेलता हूँ। And enjoy it a lot, और मुझे बहुत ही मज़ा आता है इसमें, फुल स्टॉप, ठीक है। यहाँ पे जो हमारा तीसरा पूरा आंसर हो गया, ठीक है। यहाँ पे नीचे क्या दिया हुआ है, work in group and gather information whether you Whether your parents and elders were also fond of certain things like you during the their childhood, what is their present opinion about those favourite things. देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि आप लोग भी सामान जो है बहुत सारे इकट्ठा करिए, जैसे कि आप लोग के पेरेंट्स भी पूछे कि आप लोग बचपन में क्या-क्या चीज़ें इकट्ठा करते थे, क्या-क्या जमा करके रखते थे खेलने के लिए, तो वो सारी चीज़ें जो है आपने डिस्कस करिए अपने घर वालों से, पेरेंट्स लोग से, और लिखिए कि हम लोग जो है बचपन में क्या-क्या चीज़ें जो है जमा करते थे आपके पेरेंट्स लोग, वही वही चीज़ें जो है आप लोग भी पता करिए और उसके, उसके हिसाब से जो है आप लोग भी सारी चीज़ें जमा करके आप लोग लिस्ट बना करके रखिए आप लोग, ठीक है। यहाँ पे हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए। चलिए यहाँ पे हमारा यह चैप्टर कंप्लीट होता है, इसके बाद जो हम अपना अगला चैप्टर में पढ़ेंगे। चलिए thank you, have a good day.